In this lecture we will learn creating a list from an existing sequence using list method. ठीक है, तो हमारे पास एक लिस्ट मेथड है, फंक्शन है लिस्ट, और एग्जिस्टिंग सीक्वेंस हमारे पास क्या-क्या है, स्ट्रिंग है, लिस्ट है और टपल है। ठीक है, तो इनको यूज़ करके हम जो है एक लिस्ट क्रिएट करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम स्ट्रिंग से शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे एक स्ट्रिंग है, एस एक वेरिएबल है। ठीक है, तो लिस्ट फंक्शन को हमने एस को पास किया, ठीक है, और एल में असाइन किया। प्रिंट करके देख लेते हैं कि हमारी लिस्ट क्रिएट हुई है कि नहीं हुई है। ओके, तो इसको रन करके देखते हैं। तो इस तरीके से जो है स्ट्रिंग जो है आपकी, ये जो स्ट्रिंग है ये एक लिस्ट में कन्वर्ट हो गई। ठीक है, तो ये लिस्ट के आइटम्स हो गए। ओके, दूसरा हम इसको डायरेक्ट भी स्ट्रिंग प्रोवाइड कर सकते हैं यहाँ पे। जैसे सपोज़ करो कि मैं यहाँ पे एक स्ट्रिंग प्रोवाइड कर देता हूँ राम, ठीक है, और इसको रन करके देखता हूँ क्या एक लिस्ट क्रिएट हो गई हमारी। तो ये देखिए यहाँ पे एक और लिस्ट यहाँ पे क्रिएट हो गई। ठीक है, तो डायरेक्ट हमने यहाँ पे स्ट्रिंग भी दे सकते हैं और स्ट्रिंग का वेरिएबल भी दे सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमारी ये लिस्ट क्रिएट हो गई है। ओके, सेकंड जो हमारा सीक्वेंस है ऑर्डर्ड सीक्वेंस, वो है हमारा लिस्ट। ऑलरेडी कोई हमारी लिस्ट क्रिएटेड है और हम जो है उसको यूज़ कर रहे हैं एक नई लिस्ट बनाने के लिए। ठीक है, तो हम यहाँ पे एक लिस्ट वन लिख लेते हैं, लिस्ट वन इक्वल टू, और ये इस तरह से लिस्ट ले लेते हैं। ठीक है, अब हम एक लिस्ट टू क्रिएट करना चाहते हैं यूजिंग लिस्ट फंक्शन, और उसमें पास कर लेते हैं लिस्ट वन को। तो लिस्ट वन हमने पास कर दी और अब इसको प्रिंट करा के देखते हैं क्या हमारी लिस्ट क्रिएट हुई है कि नहीं हुई है। लिस्ट टू, ओके, तो ये देखिए यहाँ पे ये लिस्ट यहाँ पे क्रिएट हो गई है। ठीक है, तो ये एकदम बिल्कुल सिमिलर है लिस्ट वन के। अब इसमें यह है कि लिस्ट वन की जो, जो है आईडी है वो डिफरेंट होगी और लिस्ट टू की जो आईडी होगी यानी कि एड्रेस जो होगा वो डिफरेंट होगा। ठीक है, इसको भी चेक कर लेते हैं। प्रिंट आईडी, आईडी फंक्शन हमें मालूम है, एड्रेस निकाल के देता है हमें लिस्ट वन, ओके, और प्रिंट आईडी लिस्ट टू, ओके, तो आईडी भी चेक कर लेते हैं।
तो ये देखिए आईडी भी इनकी डिफरेंट है। ठीक है, तो इससे ये प्रूफ होता है कि जो लिस्ट वन है उसकी आईडी अलग है और लिस्ट टू की जो आईडी है वो अलग अलग है। यानी कि एक लिस्ट जो हमारे पास पहले से थी लिस्ट वन और एक नई लिस्ट बनी है जिसके एलिमेंट एकदम सेम है, सिमिलर है, लेकिन वो कॉपी नहीं है लिस्ट वन की। ठीक है, उसको अलग से मेमोरी एलोकेट हुई है, एक नई लिस्ट बनी है जिसके एलिमेंट भी टू थ्री फोर फाइव है। ओके, तो इस तरीके से हम लिस्ट से आ, एक नई लिस्ट बना सकते हैं पास करके लिस्ट फंक्शन में। ठीक है, अगर वो नेस्टेड लिस्ट है हमारे पास, सपोज़ करो सपोज़ करो अगर हमारे पास नेस्टेड लिस्ट होती तो भी आ, हमारी जो है नई लिस्ट क्रिएट हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे करके देख लेते हैं हम उस चीज़ को। ये एक नेस्टेड लिस्ट है। ओके, अब देखते हैं, तो ये देखिए, तो ये देखिए यहाँ पे एक नेस्टेड लिस्ट, नई नेस्टेड लिस्ट क्रिएट हो गई है। ठीक है, तो लिस्ट टू हमने प्रिंट किया, लिस्ट वन को भी प्रिंट करके देख लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे लिस्ट वन को प्रिंट करके देख लेते हैं। तो लिस्ट वन के जो एलिमेंट है और लिस्ट टू के जो एलिमेंट है वो एकदम सेम टू सेम है। ठीक है, सेम टू सेम है। और आईडी को हमने चेक किया तो आईडी क्या है इनकी डिफरेंट है। तो इससे ये प्रूफ होता है कि जो लिस्ट वन है और लिस्ट टू है डिफरेंट उनको मेमोरी लोकेशन मिली है। ओके, तो इस तरीके से हम एग्जिस्टिंग जो हमारी कोई लिस्ट है उससे भी हम लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट जो सीक्वेंस है वो हमारा टपल, तो उसको भी देख लेते हैं। अब यहाँ पे हम एक टपल क्रिएट करते हैं। ठीक है, इस तरीके से टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, इस तरह से हमने एक टपल क्रिएट किया। और जब हम प्रिंट करते हैं टपल को तो टपल कुछ इस तरीके से दिखता है हमें। इसको रन करके देख लेते हैं। ओके, तो हमने रन करके देखा और ये हमारी टपल प्रिंट हो गई। ओके, ये हमारी टपल है, टपल को हमने प्रिंट करके देख लिया। अब हम टपल को अब हम अब हम टपल को पास करेंगे लिस्ट फंक्शन में। ठीक है, तो यहाँ पे एक लिस्ट नाम ले लिया मैंने यहाँ पे। ओके, और इक्वल टू मेरी लिस्ट का जो नाम है वो है लिस्ट न्यू, सपोज करो list new equal to L I S T list function और उसमें पास कर दिया मैंने टी। ठीक है, और इसको प्रिंट करके देख लेते हैं।
और लिस्ट न्यू को हम प्रिंट करके देख लेते हैं, ठीक है। तो रन करा हमने इसको, तो ये देखिए ऊपर जो है ये टपल है, ठीक है, जो हमने टपल को प्रिंट कराया था। और फिर टपल का जो वेरिएबल है टी, इसको हमने पास किया लिस्ट मेथड में, ठीक है, और इसको हमने इस तरीके से असाइन किया और ये हमारा जो है लिस्ट वेरिएबल है जिसको हम की हमने प्रिंट करा दिया। तो इसकी जो एलिमेंट है ये प्रिंट हो गए हमारे, ठीक है। तो टू थ्री फोर फाइव यानी कि ये टपल जो है लिस्ट में कन्वर्ट हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से हम अगर कोई स्ट्रिंग को या किसी टपल को लिस्ट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम उसको लिस्ट मेथड के थ्रू कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर नेस्टेड टपल है तो नेस्टेड टपल है तो उसमें भी हम जो है क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि हमने नेस्टेड लिस्ट में किया था, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, जैसे सपोज़ करो इसमें स्ट्रिंग है और इसके बाद यहाँ पे कोई फ्लोट नंबर है, ठीक है, और यहाँ पे कोई इंटीजर है, ठीक है। इसके बाद जो है यहाँ पे इस तरीके से अब ये टपल आपकी, ठीक है। तो ये हमारी नेस्टेड टपल है, तो इसको एक बार प्रिंट करा के देख लेते हैं, रन करा के देखते हैं। और इसको हमने रन करा के देखा तो ये देखिए ये ऊपर टपल है, ठीक है, और ये हमारे नीचे लिस्ट है। तो टपल है ये, ये टपल में कन्वर्ट हो गया पूरा नेस्टेड लिस्ट। तो ये टपल के अंदर एक और टपल थी यहाँ पे, ठीक है। तो हमें हमें मालूम है कि लिस्ट में आप टपल को भी स्टोर कर सकते हैं, स्ट्रिंग को भी स्टोर कर सकते हैं, बुलियन को भी स्टोर कर सकते हैं, फ्लोट को भी स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपकी टपल जो है पूरी की पूरी आपकी लिस्ट में कन्वर्ट हो गई है, ओके। तो नेक्स्ट है हमारा creating a list from an existing list using slicing, ठीक है। तो इसको हम देख लेते हैं। तो ये हमारे पास एक ऑलरेडी लिस्ट है, ठीक है, ये उसके एलिमेंट हैं। तो इस तरीके से हमने एक लिस्ट सिक्स करके यहाँ पे क्रिएट की है और लिस्ट फाइव यहाँ पे हमने स्लाइसिंग का कंसेप्ट इस्तेमाल किया है, ओके। तो स्लाइसिंग का कंसेप्ट हमने इस्तेमाल किया है और ये जो लिस्ट फाइव के जो एलिमेंट हैं, ठीक है, वो लिस्ट सिक्स में आ जाएंगे, ठीक है। कितने एलिमेंट आएंगे, क्योंकि अभी हमने स्टार्ट स्टॉप कुछ यहाँ पे मेंशन नहीं किया है। तो स्लाइसिंग में ये होता है कि जब स्टार्ट और स्टॉप हमने मेंशन नहीं किया होता है और स्टेप जो हमने मेंशन नहीं किया होता है तो वो डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ ले लेता है, ठीक है। फ्रॉम स्टार्टिंग से लेके और एंड तक जितने एलिमेंट होंगे वो सारे के सारे जो है लिस्ट सिक्स में आ जाएंगे, ठीक है। तो इसको प्रिंट रन करा के देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं तो ये देखिए हमारी जो लिस्ट है लिस्ट फाइव ये सब उसके एलिमेंट है। और लिस्ट सिक्स को भी हमने प्रिंट कराया तो ऑटोमेटिकली ठीक है, जितने एलिमेंट लिस्ट फाइव में है वो सारे के सारे लिस्ट सिक्स में भी आ गए हैं, ठीक है। तो इसमें जो है यहाँ पे स्टार्ट और स्टॉप के अगर हम वैल्यूज़ को यहाँ पे चेंज करते हैं तो देखते हैं यहाँ पे सपोज़ करो मैं यहाँ पे इसको टू कर देता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ मैं या यहाँ पे कर देता हूँ मैं सिक्स, ठीक है। तो ये एक्चुअली इंडेक्स वैल्यूज़ हैं, तो यहाँ पे ज़ीरो, ये ज़ीरो इंडेक्स है, ये वन है, ये टू है, तो टू से स्टार्ट होगा और कहाँ तक, थ्री फोर फाइव सिक्स, यानी कि सिक्स से एक कम तक। तो sixty six, seventy four, eighty eight और नाइन्टी नाइन जो होंगे हमारे, ये जो एलिमेंट होंगे ये हमारी नई लिस्ट में आ जाएंगे, ठीक है। तो इसको भी रन करके देख लेते हैं एक बार क्या ऐसा होता है, ठीक है। तो ये देखिए, तो स्लाइसिंग का कंसेप्ट हमने इस्तेमाल किया तो ये हमारी नई लिस्ट बन गई, नई लिस्ट सिक्स, ठीक है। इस बार हमने यहाँ पे स्टार्ट भी दिया है, स्टॉप भी दिया है, स्टेप नहीं दिया, तो स्टेप बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो वन है, ठीक है। तो नई लिस्ट में एलिमेंट आ गए हैं हमारे, वो क्या क्या है, sixty six, seventy four, eighty eight और नाइन्टी नाइन आ गए हैं, ठीक है। तो इस स्टेप की जो वैल्यू वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू वन है, ठीक है। तो अगर हम स्टेप की वैल्यू अगर चेंज कर देता है, यहाँ पे वन की जगह टू कर दूँ, तो तब क्या होगा, तब जो लिस्ट होगी उसमें टू टू एलिमेंट जो है स्किप हो जाएंगे। तो उसमें एलिमेंट क्या क्या होंगे, एलिमेंट इंडेक्स यहीं से स्टार्ट होगा टू से लेके सिक्स तक, यानी कि एक कम, सिक्स से एक कम, लेकिन एलिमेंट क्या क्या होंगे, सिक्सटी सिक्स होगा और फिर एटी एट होगा, ठीक है। तो एक बार इसको भी रन करा के देख लेते हैं, जब हमने वैल्यूज़ में चेंज किया है तो ये देखिए सिक्सटी सिक्स और एटी एट हो गया, क्योंकि हमने स्टेप की वैल्यू यहाँ पे क्या कर दी, चेंज कर दी, ठीक है। तो स्लाइसिंग के थ्रू भी हम जो है लिस्ट को क्रिएट कर सकते हैं, नई लिस्ट बना सकते हैं, ठीक है। एक बात हमें यहाँ पे ध्यान देनी है कि ये है कि जो आईडी होगी लिस्ट फाइव की और लिस्ट सिक्स की वो भी डिफरेंट होगी, ठीक है, क्योंकि लिस्ट सिक्स जो बन रही है, ठीक है, using the concept of slicing, वो एकदम नई लिस्ट बन रही है, ठीक है। तो इसको भी हम एक बार आईडी प्रिंट करा के देख लेते हैं। यहाँ पे प्रिंट आईडी ऑफ लिस्ट फाइव और आईडी ऑफ लिस्ट सिक्स, ठीक है। तो जिससे ये प्रूफ कर होता है कि ये जो दोनों लिस्ट बन रही हैं बिल्कुल अलग-अलग लिस्ट हैं, ठीक है। ये देखिए, ये लिस्ट फाइव की आईडी है और ये लिस्ट सिक्स की आईडी है। आईडी बोले तो इसका एड्रेस है, ठीक है। तो इस तरह से हम स्लाइसिंग डिफरेंट वैल्यूज़ यहाँ पे रख के जो है लिस्ट को क्रिएट कर सकते हैं from the existing list, okay.
नेक्स्ट है हमारा creating a list using copy method. ठीक है, तो कॉपी एक फंक्शन है जिसकी मदद से भी हम एक लिस्ट बना सकते हैं। ठीक है, तो ऑलरेडी हमारे पास एक लिस्ट है जिसके एलिमेंट है ये टू थ्री फोर फाइव और फिर हमने लिस्ट टू में असाइन किया इसको लिस्ट वन डॉट कॉपी। ठीक है, तो जितने भी एलिमेंट लिस्ट वन में थे वो सारे के सारे एलिमेंट के साथ एक नई लिस्ट बन जाएगी जिसका जो है लिस्ट टू। ठीक है, तो हमने उसके बाद उनको प्रिंट करा लिया और उनके आईडी भी साथ साथ ही साथ प्रिंट करा के देख ली। ठीक है, तो इसको रन करके देख लेते हैं एक बार। तो ये देखिए, ये हमारी लिस्ट वन प्रिंट हो गई और ये हमारी लिस्ट टू प्रिंट हो गई। ठीक है, तो वही एलिमेंट जो कि लिस्ट वन में वो कि सारे के सारे एलिमेंट लिस्ट टू में भी आ गए। लेकिन ये क्या है, इनकी आईडीज़ क्या है, डिफरेंट है, यानी कि लिस्ट टू जो है एक नई लिस्ट है, अलग से एक लिस्ट है। ठीक है, लिस्ट वन अलग है और लिस्ट टू अलग है। ठीक है, क्योंकि इनकी आईडीज़ क्या है, डिफरेंट है। ओके, तो फिर हमने यहाँ पे क्या किया, इसको और प्रूफ करना है तो लिस्ट टू के जीरो इंडेक्स में टू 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 को असाइन कर दिया। ठीक है, और उसके बाद लिस्ट वन और लिस्ट टू को प्रिंट करा दिया। तो लिस्ट वन ये प्रिंट हो गई, ठीक है, जैसे कि पहले थी वैसे ही प्रिंट हो गई, कोई चेंज नहीं हुआ इसमें। और लिस्ट टू में पहले ये था element two three four five और जीरो इंडेक्स में टू था और now zero index में अब कितना हो गया, टू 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 हो गया, क्योंकि हमने यहाँ पे चेंज किया है। ठीक है, तो इस कॉपी मेथड को भी हम इस्तेमाल करके लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारा create a exact copy of list. ठीक है, तो इसके लिए हमने पहले लिस्ट वन को बनाया और ये उसके एलिमेंट है, फिर लिस्ट टू इक्वल टू और लिस्ट वन, यानी कि लिस्ट वन को हमने असाइन कर दिया लिस्ट टू में। ठीक है, तो इसको रन करके देखते हैं इस प्रोग्राम को। ठीक है, तो ये आउटपुट आ गया हमारा। तो ये लिस्ट वन जो है हमने प्रिंट करके देखी, इसके एलिमेंट है टू थ्री फोर फाइव, ये लिस्ट टू के एलिमेंट है टू थ्री फोर फाइव। अब लिस्ट वन की जो आईडी है वो देखिए ये है, ओके, और लिस्ट टू की आईडी भी यही है। ठीक है, तो लिस्ट टू जो है वो एग्जैक्ट कॉपी बनी है लिस्ट वन की, यानी कि लिस्ट वन का जो सेकंड नेम है या फिर हम कह सकते हैं जो लिस्ट अलियाज है वो क्या है, लिस्ट टू है, यानी कि एक सेकंड नेम बन गया है लिस्ट टू। ठीक है, तो एक ही मेमोरी लोकेशन के दो नाम हैं, लिस्ट वन और लिस्ट टू। ठीक है, तो उससे आईडी से आईडी फंक्शन के थ्रू हमने उनका एड्रेस प्रिंट करा के देख लिया, जिससे कि ये प्रूफ हो गया कि दोनों जो है एक ही मेमोरी लोकेशन को, एक ही मेमोरी लोकेशन के दो नाम हैं। ठीक है, तो अगर हम लिस्ट टू जो है, लिस्ट टू में अगर हम कोई चेंज करें, सपोज़ करो लिस्ट टू के थ्रू अगर हम लिस्ट में कोई चेंज करें और इसके वन इंडेक्स में हम जो है एलिमेंट को चेंज करके देख लेते हैं, यहाँ पे डाल देते हैं थ्री थ्री थ्री। ठीक है, तो आप प्रिंट करके देखते हैं कि लिस्ट वन में आ, वो चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है। ठीक है, तो अगर लिस्ट वन में वो चेंज हुआ है तो उससे ये और भी श्योर हो जाएगा कि लिस्ट टू जो है एलियाज है लिस्ट वन का, यानी कि एग्जैक्ट कॉपी है लिस्ट वन की। ठीक है, तो इसको प्रिंट करके देख लेते हैं, लिस्ट वन। अब इसको रन करके देख लेते हैं। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे इस तरीके से लिस्ट वन के एलिमेंट प्रिंट हो गए, फिर लिस्ट टू के एलिमेंट प्रिंट हुए, फिर उनके आईडी प्रिंट हुई। उसके बाद हमने क्या करा, लिस्ट टू के लिस्ट टू के इंडेक्स वन में हमने एलिमेंट को चेंज किया। ठीक है, तो पहले वहाँ पे थ्री था, अब हमने थ्री थ्री डाल दिया और फिर हमने प्रिंट कराई लिस्ट वन। तो लिस्ट वन में देखो चेंज, लिस्ट के सारे एलिमेंट, जो लिस्ट का जो एलिमेंट जो हमने चेंज किया था वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो गया। ठीक है, तो इससे और प्रूफ होता है कि लिस्ट वन और लिस्ट टू जो है एक ही मेमोरी लोकेशन के दो ना, नाम है। ठीक है, तो लिस्ट टू क्या है, लिस्ट वन की एग्जैक्ट कॉपी है, और या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि लिस्ट वन जो है लिस्ट टू की एग्जैक्ट कॉपी है। ठीक है।